Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर टू है। अगर अभी तक आप लोगों ने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है देन पहले आप वो देख लीजिए। साथ ही दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कीते यंगसुन से कहता है, अगर यहाँ काम करना है तो घुटनों के बल जा करके पहले माफ़ी मांगो, वरना कोई चांस नहीं है। खैर यंगसुन को पैसों की ज़रूरत थी, इसीलिए वो घुटनों के बल झुक भी जाती है और इससे कहती है, तो क्या अब ये ठीक है मिस्टर, अब तो मैं यहाँ काम कर सकती हूँ ना? तब कीते कहता है, फिलहाल के लिए तो काम कर सकती हूँ, लेकिन अब तुम खुद कहोगी कि मुझे ये काम छोड़ करके जाना है। यंगसुन कह रही थी कि एक नंबर का बुरा इंसान है। तो दूसरी तरफ जुनते को दिखाया जाता है जो कि कीते के ऑफिस में घुस गया था। यहाँ तो अलार्म बज जाता है, लेकिन वो उसके डैड आकर के एंड टाइम पे संभाल लेते हैं कि मुझसे गलती से अलार्म बज चुका था। मगर बाद में वो जुनते से पूछते हैं कि आखिर तू कीते के ऑफिस में क्यों गया था, मैंने तुझसे मना किया था ना। जुनते वहाँ कैमरा लगाने के लिए गया था ताकि वो कीते के लॉकर का पासवर्ड जान पाए, क्योंकि कल उसे सीईओ से एम्परर फार्मूला मिलने वाला है जो कि इनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मगर मिस्टर ओ कहते हैं, फिलहाल कीते को तेरे ऊपर ट्रस्ट करने दे, इतनी जल्दी मत कर, कितनी बार समझाऊं तुझे। तो वहीं अगली सुबह सुबह कीते किचन से आ रहे शोर की वजह से उठ जाता है और फिर जाकर के पूछता है यांगसुन से कि वो इतनी सुबह सुबह कर क्या रही है। यांगसुन कहती है, मिस्टर मैं तो नाश्ता बना रही हूँ। कीते कहता है, क्या मिस इंसुन ने तुम्हें समझाया नहीं, मैं साढ़े आठ बजे नाश्ता करता हूँ, ये आधी रात में मेरे कान पे तबला क्यों बजा रही हो? तब यांगसुन कहती है कि सात बजे से उसकी क्लासेस हैं। तब कीते कहता है, तो तुम क्या चाहती हो, तुम्हारे लिए मैं अपना शेड्यूल चेंज कर दूँ? तब यांगसुन कहती है, मिस्टर क्या तुमने सुना नहीं है, अर्ली बर्ड्स को जल्दी सफलता मिलती है। तब कीते कहता है, तो क्या तुमने सुना नहीं है, अर्ली वॉर्म्स को सुबह सुबह पक्षी खा जाते हैं। वो यांगसुन से कहता है कि चले जाओ यहाँ से और साढ़े आठ बजे से पहले दिख मत जाना। कीते कहता है कि अब से मैं तुम्हें सिर्फ तीन वार्निंग दूंगा और उसके बाद यहाँ से बाहर निकाल दूंगा। अब साढ़े आठ बज चुके थे और यांगसुन कीते का इंतजार कर रही थी। ये आता तो है मगर नाश्ता करता ही नहीं है और यांगसुन को इसके ऊपर बहुत गुस्सा आ रही थी। खैर जाते वक्त वो इससे गर्ल्स कॉलेज का एड्रेस पूछती है। तब कीते कहता है, वो बॉयज़ कॉलेज के बराबर में होगा और इसे बिना कुछ बताए वहाँ से चला जाता है। यांगसुन को इसके ऊपर गुस्सा आ रही थी, मगर तभी पीछे से ड्राइवर सॉन्ग गुजर रहा था और वो यांगसुन की मदद कर देता है। वो तो उसे उसके कॉलेज छोड़ने के लिए भी चला जाता है। अब कुछ लड़कियां जब यांगसुन को कार से उतरता देखती हैं तो उन्हें लगता है कि ये नई लड़की बहुत अमीर है। तो वहीं दूसरी तरफ नाही को दिखाया जाता है, कॉलेज जाने की जगह महारानी बनी खड़ी हुई थी। तो उसकी मॉम पूछती हैं कि तुम्हारे कॉलेज की ड्रेस चेंज हो गई है। नाही कहती है नहीं, आज उसके स्कूल में कॉन्सर्ट है और वो तो वहाँ चेयर करने के लिए जा रही है। खैर इसने जुनते को बुलाया था इसे पिक करने के लिए और जुनते इससे कहता है, जब भी तुम्हें ड्राइवर की ज़रूरत होती है तभी तुम्हें मैं याद आता हूँ। खैर अब आगे दिखाया जाता है इनकी कंपनी के पास एम्परर नाम के दो इम्पॉर्टेंट कॉस्मेटिक फार्मूले हैं जिसकी वजह से आज तक इनकी कंपनी चलती आई है। अब मिस मून उसमें से एक फार्मूला कीते को संभालने के लिए दे रही हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि अब वो काबिल हो चुका है। मगर इसी फार्मूला के ऊपर जुनते ने नजर लगा करके रखी हुई है।
और वो कीते के ऑफिस में पहुंच जाता है। उसे पता था कि यहाँ पे सिक्योरिटी चेक करने के लिए आने वाली है, इसीलिए वो कीते को एक दूसरे एम्प्लॉय जिनका नाम चीफ जो है उनके खिलाफ भड़का देता है और कीते को तो गुस्सा तुरंत आता है। वो तुरंत उनसे मिलने के लिए चला जाता है और इतने में ये वहाँ लगाया हुआ कैमरा हटा देता है। चीफ जो को लगता है कि कीते किसी काबिल नहीं है और कीते उन्हें जाकर के चैलेंज कर देता है कि कल होने वाले समर इवेंट को अब वो ऑर्गेनाइज करेगा। अब ये वाली बात जब मिस मून को पता चलती है तो वो कीते से पूछती हैं, क्या तुम जानते हो अगर ये इवेंट फेल हुआ तो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी तुम्हें ही लेनी पड़ेगी। मिस्टर ओ भी कीते की तरफ से बोलते हैं कि ये अच्छे से कर लेगा। तो कीते अब इस समर इवेंट की प्रिपरेशन में लग जाता है और सबको उसके आइडियाज पसंद आते हैं। तो वहीं दूसरी तरफ स्कूल में ये स्कूल गैंग की लड़कियां यांगसुन को अमीर समझ करके उससे कहती हैं, ओए कल दो हजार रुपये लेकर के आई हो। यांगसुन को समझ नहीं आता कि ये किस तरीके का मजाक है। फिलहाल वो इसे सीरियसली नहीं लेती है। खैर आगे यांगसुन के पेरेंट्स उसे जैसे तैसे ढूंढ लेते हैं। हाँ, वो लोग उसके साथ खाना खाने के लिए चले गए थे, खुद खाए जा रहे थे और यांगसुन की तो कोई परवाह ही नहीं थी। यांगसुन को इतनी बड़ी मुसीबत में फंसाने के बाद भी उसके डैड कहते हैं, हमारी वजह से तुम्हारी जिंदगी इतनी अच्छी हो गई है। यांगसुन भी इनसे कुछ नहीं बोलती है। वो तो खुश थी कि उसके मॉम डैड कम से कम उसके सामने खाना तो खा रहे हैं ढंग से। यांगसुन यहाँ कुछ भी नहीं खाती है क्योंकि उसे चिंता थी कि कहीं कीते उससे पहले घर पहुंच गया तो आज तो उसकी क्लास लगने वाली है। वो जैसे तैसे भागी दौड़ी कीते के घर पहुंचती है, मगर उसी टाइम कीते भी आ चुका था। कीते उससे कहता है, क्या अभी तक तुमने खाना भी नहीं बनाया है? वो उससे कहता है कि आखिर कौन सा एम्प्लॉय उसके एम्प्लॉयर के साथ ही घर में घुसता है और उसके साथ ही घर से बाहर निकल जाता है। यांगसुन से कहता है कि तुम खाना खा करके आ रही हो। यांगसुन कहती है कि मैंने नहीं खाया है। कीते कहता है झूठ मत बोलो, तुम्हारे पास से स्मेल आ रही है। यांगसुन बताती है कि उसने एक निवाला भी नहीं खाया है, उसने सिर्फ उसके मॉम डैड को खाते हुए देखा है। खैर यांगसुन अब अंदर आ जाती है और कीते उससे कहता है तुम्हारी दो गलती ऑलरेडी हो चुकी है, एक और गलती और तुम इस घर से बाहर। अब अगली सुबह भी कीते यांगसुन को तंग करने के लिए जानबूझ करके बॉल खेलने लगता है और ब्रेकफास्ट नहीं कर रहा था। तब यांगसुन कहती है, मिस्टर तुम सिर्फ उम्र में बड़े हो वरना दिमाग से तो बच्चे ही हो। खैर अब तो कीते उसे और तंग करने के लिए बहुत सारे कपड़े धोने के लिए दे जाता है ताकि यांगसुन परेशान हो जाए। मगर यांगसुन भी वो कपड़े बांध करके सीधे स्कूल भाग जाती है। सब लड़कियां देख के हैरान कि ये क्या करने वाली है। वो लंच में कपड़े लेकर के नल के पास जा करके धोने लगी थी। तभी वो स्कूल की बदतमीज लड़की आकर के इससे कहती है, ला बहन दो हजार रुपये निकाल। तो वहीं दूसरी तरफ दिखाया जाता है कीते के समर इवेंट का प्लान उनकी कॉम्पिटिटर कंपनी ने चुरा लिया था और ये सब कुछ जुनते की वजह से ही हुआ था। खैर मिस मून तो कहती हैं कि हम इस इवेंट से ही नाम वापस लेने वाले हैं, मगर कीते कहता है रुक जाइए, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा। दूसरी तरफ यांगसुन पूछते हैं इन लड़कियों से कि किस बात के दो हजार चाहिए। तब ये लड़कियां कहती हैं हमें पता है कि तू बहुत अमीर है, तेरे पास तो खुद की गाड़ी और ड्राइवर भी है। तब यांगसुन कहती है अगर वो अमीर होती तो ऐसे लंच टाइम में कपड़े थोड़ी ना धो रही होती। खैर ये लड़कियां तो उससे झगड़ने लगती हैं।
तो दूसरी तरफ अब कीते सीधे यांगसुन के स्कूल पहुंचता है और यहाँ आकर के कहता है, अरे वो जो लड़की ज़्यादा बोलती है और गांव से आई है उसे बाहर निकालो। तब ये टीचर कहते हैं कि उसका कोई नाम भी है, मगर कीते को तो यांगसुन का नाम भी याद नहीं था, लेकिन उसके टीचर पहचान जाते हैं और वो बताते हैं यांगसुन को तो पनिशमेंट मिली है। अब कीते जाकर के देखता है तो यांगसुन गोबर उठाने का काम कर रही थी। कीते उससे कहता है, ओए इधर आओ, मगर यांगसुन उसे भाव भी नहीं देती है। कीते कहता है कि तुमने सुना नहीं, इधर आओ, मगर यांगसुन कहती है क्यों आ गए हो मुझे यहाँ शर्मिंदा करने के लिए। अब कीते तो उसे अपने साथ लेकर के ही जाने लगता है। यांगसुन उससे रास्ते में पूछती है, मुझे बताओ कि हम जा कर रहे हैं। कीते कहता है ऐसी जगह है जहाँ तुम्हें जाने की जरूरत है। यांगसुन उतर के जाने लगती है, मगर कीते उससे कहता है कि ठीक है, मैं तुम्हारी कोई सी भी एक बात मानूंगा। अब कीते उसे उसी समर इवेंट में ले आया था और वो उसे स्टेज पे भेज देता है उसका टोटली मेकओवर करवाने के लिए। यांगसुन को तो पता ही नहीं था कि उसे यहाँ ला करके खड़ा क्यों कर दिया गया है। खैर यहाँ तो यांगसुन का मेकओवर देखने के लिए भीड़ जमा होने लगती है। तो वहीं कीते वो यांगसुन के लिए ड्रेस भी ला करके देता है। और अब जब यांगसुन वो सबके सामने आती है तो सब उसे देख करके हैरान ही रह गए थे और कीते भी हैरान रह जाता है कि क्या ये वही यांगसुन है। खैर यांगसुन के आने की वजह से कीते का ये इवेंट तो बच चुका था और सब कीते की तारीफ करके वहां से चले जाते हैं। तो वहीं कीते यांगसुन से साथ में चलने के लिए कहता है। इधर इन्हें साथ में जाते हुए ना ही देख लेती है और उसे बहुत जेलेसी होती है। तो वहीं यांगसुन कीते के ऊपर चिल्ला रही थी, तुम्हारी वजह से आज मुझे कितनी एम्बेरसमेंट का सामना करना पड़ा है, कम से कम बता तो देते कि मुझे वहां जाके करना क्या है। कीते कहता है इतना चिल्ला क्यों रही हो, मैंने तुमसे प्रॉमिस किया तो है कि मैं तुम्हारी एक बात मानूंगा। फिर वो उससे चिल्ला के कहता है मेरा डिनर कहाँ पे है। यांगसुन कहती है क्या कहा डिनर। अब ये लोग डिनर के लिए जाते हैं और यांगसुन कीते को लेक्चर दे रही थी, तुमने मुझे मशीन समझ के रखा है, वहां से उठा करके ले गए और पूछ रहे हो कि डिनर कहाँ है। कीते कहता है कि चुप हो जाओ, मैं तुम्हें डिनर पे ले तो आया हूँ। खैर यांगसुन तो यहाँ कीते को उसका प्रॉमिस याद दिलाती है। कीते कहता है हाँ बोलो कितने पैसे चाहिए। यांगसुन कहती है मुझे लिख करके दो कि कल सुबह से साढ़े छह बजे उठ करके नाश्ता करोगे। ते कहता है क्या, चुपचाप बोलो कितने पैसे चाहिए। यांगसुन कहती है एक बार को बार बार सुनने की आदत है क्या, लिख के साइन करो, मुझे यही चाहिए। अब कीते ने वादा किया था इसीलिए वो उसकी ये शर्त मान लेता है। अब आगे यांगसुन उसे अपने स्कूल ले आती है। उसने छत पे कीते के कपड़े सुखाए थे। कीते कहता है क्या तुम्हें यही जगह मिली थी। तब यांगसुन कहती है तुमने भी तो पूरे मोहल्ले के कपड़े मुझे धोने के लिए दे दिए थे। वो उससे कहती है चुपचाप मदद कराओ क्योंकि तुम्हारी वजह से मेरे पैरों में भी दर्द हो रहा है। कीते को इसके ऊपर गुस्सा आ रही थी। खैर तभी एक तारा टूटता है और यांगसुन फिर से विश मांगती है कि उसका पूरा परिवार साथ में रहे। कीते इसकी बच्चे वाली हरकतें देख के हंसने लगता है। खैर यांगसुन अपनी विश कीते को बता देती है। कीते कहता है क्या तुमसे किसी ने पूछा। आगे यांगसुन और कीते जब घर वापस लौटते हैं तो यांगसुन के मॉम डैड इन्हें दूर से ही देख रहे थे। वो यांगसुन को बढ़िया कपड़ों में देख करके खुश हो जाते हैं और फिर वहां से चले गए थे। तो वहीं नाही ने साथ में ऐसे देख करके जेलस हो रही थी। ऊपर से देखती है कि कीते ने कपड़े की पोटलियां भी पकड़ी हुई हैं। कीते उसे पूछता है कि वो यहाँ क्या कर रही है।
ना ही कहती है, मुझे कुछ बात करनी थी, बस इसीलिए आई थी। कीते कहता है कि अभी मैं थक चुका हूँ, सुबह करना जो भी बात करनी है। तब ना ही यांगसुन से कहती है, क्या तुम मेरे साथ नहीं चलने वाली हो? यांगसुन जाते जाते कीते से कहती है, मिस्टर अपना प्रॉमिस मत भूलना। अब ना ही जेलिसी में उससे पूछती है, आखिर कौन सा प्रॉमिस किया है? तब यांगसुन बता देती है कि कीते अब से साढ़े छह बजे नाश्ता करेगा। तब ना ही कहती है, क्या तुम्हारा दिमाग खराब है? आज तक उसने नौ बजे से पहले कभी कुछ खाया नहीं है, तो वो भला साढ़े छह बजे नाश्ता कैसे करेगा? यांगसुन कहती है, मिस्टर ने मुझसे प्रॉमिस किया है। ये सुन के तो नाही को और ज्यादा जेलिसी होने लगी थी। खैर अब अगली सुबह का सीन दिखाया जाता है। साढ़े छह बजे घर में बहुत तेज से खाना बनाने की आवाजें आने लगी थी और कीते परेशान हो गया था। वो बाहर जाकर के चिल्लाता है कि बस करो, क्या शोर मचा करके रखा हुआ है। तब यांगसन कहती है, मिस्टर अपना प्रॉमिस भूल गए क्या? नीचे आओ और आ करके नाश्ता करो। तब कीते कहता है कि जाओ तुम स्कूल जाओ, मुझे कोई नाश्ता नहीं करना है। यांगसन कहती है, तुमने लिख के प्रॉमिस किया है कि तुम नाश्ता करोगे। कीते कहता है, मैंने कहा तो सही कि तुम चली जाओ, मैं ऐसा समझ लूंगा कि मैंने नाश्ता कर लिया है। मगर यांगसन उसे छोड़ने वाली नहीं थी, वो उसे नाश्ता करा करके ही मानती है। बेचारा नींद में नाश्ते की प्लेट में ही गिरे जा रहा था। कीते को यांगसन के ऊपर बहुत गुस्सा आ रही थी कि जितने बजे वो सो के भी नहीं उठता है, उसने उसे नाश्ता करा दिया है। यांगसन उससे कहती है, कल जो मुझे महंगे कपड़े मिले थे वो मैंने वापस रख दिए हैं। अब वो कीते से कहती है कि आज उसका हाफ डे है तो वो कुछ एक्स्ट्रा काम कहेगा तो वो कर देगी। तब कीते भी उसे तंग करने के लिए कहता है, ठीक एक बजे मुझे कॉल करना। यांगसुन कहती है कि एक बजे तो स्कूल खत्म ही होगा, मैं कॉल कैसे रिसीव करूंगी। कीते तो हंस रहा था इसे ही परेशान करके। तो दूसरी तरफ हमें पता चलता है कि वो बदतमीज लड़की जो कि यांगसुन को परेशान कर रही थी, वो ड्राइवर सॉन्ग की छोटी बहन है। आज फिर से ये यांगसुन को देख करके पकड़ लेती है और उससे पैसे मांगने जा ही रही थी कि सॉन्ग अपनी बहन को देख लेता है। इसका नाम बॉबी है। सॉन्ग अपनी बहन को डांटे उससे पहले ही यांगसुन कहती है कि हम दोनों तो दोस्त हैं। अब बॉबी भी यांगसुन की दोस्त बनने की एक्टिंग करने लगती है। तो दूसरी तरफ जुनते के डैड उससे कहते हैं, कीते को उसकी छोटी कामयाबी के ऊपर खुश होने दो, उसके साथ मेरा लंच फिक्स कराओ। अब जुनते कीते से उसके डैड के साथ लंच करने की बात करता है। कीते मान जाता है और इतने में ही यहाँ पे नाही आकर के कहती है, लंच के बाद ओपा आप मुझे ड्राइविंग सिखा देना। कीते उसे फिर से भाव नहीं देता और उसे कहता है, अगली बार से परमिशन लेके अंदर आना। बेचारी बड़ी परेशान थी। तब जुनते कहता है कि मैं तुम्हें ड्राइविंग सिखा सकता हूँ। नाही कहती है, काश कीते ओपा तुम्हारी तरह अच्छे होते। देख के तो ऐसे लग रहा था कि जुनते शायद नाही को पसंद करता है। तो वहीं दूसरी तरफ स्कूल में यांगसन और बॉबी भी अब अच्छे दोस्त बन गए थे। अब बॉबी तो अपने आप को सभी लड़कियों का लीडर समझती है और यहाँ पे यांगसन देखती है देखिए कंपनी ही इस स्कूल को स्पॉन्सर करती है और वो लोग यहाँ पे एक कॉम्पिटिशन कराने वाले हैं। यांगसन उस कॉम्पिटिशन का पोस्टर रख लेती है। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।